आप अगर 2021 की बेस्ट एक्शन फ्रिलर मुवी देखना चाहते तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर हैं वल्लीवड की एक्शन मुवी देखकर अगर आप ठक चुके हो और साउथ की मुवी देखने में इंटेसेट नहीं हो तो मैं आज आप सभी के लिएक्शन मुवी जिसे आप कभी मिस नहीं करना चाहोगे ये सारी मुवी जॉन विक मुवी की तरह है तो वीडियो को स्टार्ट करूँ इससे पहले में ये कहना चाहता हूँ अगर आप हमले चैनल पे पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें कि हम लोग ऐसा इक्वालिटी कंटेंट्स लाते रहते हैं तो आज की हमारी टॉप 3 मुवी है एक्स्ट्रीम इस मुवी का IMDb रेटिंग 5.7 है और आप इसे Netflix पर देख सकते हैं इस मुवी में इतना जादा डेडली एक्षन है कि यह मुवी आपको 5 मिनट में ही पसंद आने वाली है फिल्म की कहानी घुमती है मैक्स नाम के हिटमैन के उपा जो की माफियाओं के लिए काम करता है बर जो माफिया का बेटा होता है वो मैक्स के बच्चे और उसकी बीगी को ही मरवा देता है जिसके बाद मैक्स को मजबूरन अंडरग्राउंड होना परता है तो उसके संग ऐसा क्यूं होता ये सब जाने के लिए आपको movie देखना परेगा इस movie का सबसे best part ये है कि max किस तरीके से उन लोगों से revenge लेगा तो क्या वो बद्दा ले पाएगा या खुद ही माला जाएगा ये सबी जाने के लिए आपको movie देखना परेगा इस movie में इतना ज़्यादा deadly action है और उसको इस तरीके से दिखाया गया कि आपको ये movie एक second के लिए भी बोर्ड नहीं होने देगी और कुछ कुछ scene के साथ background music इतने अच्छे तरीके से match करते हैं कि ये आपको अलगी experience देने वाली है आज के movie के लिजमे नमर टू पर है mortal combat I am div rating 6.2 और ये एक action fantasy movie है अगर आप action के साथ जादू देखना चाहते हैं तो ये movie definitely आपके लिए है क्योंकि इस movie में CGI को इतने बैतर तरीके से इस्तमाल किया गया है कि आपको ये movie बोर ही नहीं होने देगी बट विलन्स तो विलन्स ही होते हैं वो आखरी match के पहले ही धरती के warrior को खत्म कर देना चाहते हैं तो क्या वो धरती के warrior को खत्म करके धरती पर अपना कब्जा जमालेंगे ये सब जाने के लिए आपको movie देखना परेगा तो आज की हमारी movie के लिस्ट में नमर वन पर है नोबडी आयम डिवी रेटिंग 7.4 यह 2021 की वन अप दबेस्ट एक्शन मूविस में से एक है इस movie के lead में हच मैंसल है movie के start में आपको कुछ भी इंट्रेस्टिन देखने को नहीं मिलेगा एक इंसान होता है जो कि घर से ऑफिस आता ऑफिस से घर आता है फिर घर से ऑफिस आता ऑफिस से घर आता है कुछ टाइम तक यह movie आपको पूरी तरह से बोर कर देगी बट आगे देखने को मिलता है कि पूरी कहानी का जो plot होता है वो एक ही रात में घूम जाता है जिया एक रात को जब हच बस में आ रहा होता है तब उसी बस में कुछ गुंडे उड़ जाते हैं हच चाप वहाँ पर बैठा हुआ रहता है और वो लोग वहाँ पर आकर बत्ते मीजी करने लगते हैं बसकर सारे लोग उतर जाते हैं और वो लोग एक लड़की का रेप करने की कुशिस करते हैं उसके बाद ही फिर असली कहानी शुरू होती हच उन गुंडों को इतने गंदे तरीके से मारता है कि यह सीन देकर आप इस मुवी के फैन हो जाओगे बट आगे देखने को मिलता है कि वो गुंडे छोटे मोटे गुंडे नहीं बलकि एक माफिया के भाई होते हैं जी यहां हच ने एक पूरे माफिया के गैंग से पंगा ले लिया है और वहीं हच के पास एक छोटी सी फैमली भी होती है जिसे उसे प्रोटेक्ट करना है वो माफिया जितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं हच उन माफियाँ के लिए अकेला ही काफी होता है तो आप यह तीनों मुवी को जरूर ट्राइ करिए क्योंकि यह तीनों मुवी आपको एक अलग ही एक्स्पिरियंस देने वाला है इसे के साथ यह वीडियो को खत्म करता हूँ वगर आप हमेरे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए क्योंकि हम लोग ऐसा इक्वालिटी कंटेंट्स लाते रहते हैं और वीडियो को लाइक या डिसलाइक करके अपना रिस्पॉंस जरूर सेयर करिए तब तक के लिए बाई बाई मिलते हैं अगली वीडियो में